मुख्य द्वार पर जल छिड़कने से लोग इतनी जल्दी अमीर कैसे बन जाते हैं? हर कोई चाहता है कि जीवन में सुख समृद्धि बनी रहे। इसके लिए लोग मेहनत और प्रयास भी करते हैं, लेकिन कभी-कभी इसके बाद भी कुछ न कुछ परेशानी बनी रहती है। आर्थिक, सामाजिक और पारिवारिक समस्याएं हमारे जीवन में बनी ही रहती हैं। लेकिन दोस्तों, आपके घर का मुख्य द्वार आपकी किस्मत को चमक सकता है। बस आपको कुछ छोटे-छोटे आसान उपाय करने होंगे, क्योंकि इन्हीं उपायों को आजमाकर लाखों लोग अमीर बन गए हैं। इन उपायों में सबसे खास उपाय है घर के मुख्य दरवाजे पर पानी छिड़कने का। इसके साथ साथ हम कुछ और आसान उपाय भी बताएंगे जिनको आप किसी दिन आजमा कर देखिए, निश्चित ही आपकी आर्थिक स्थिति में बहुत बड़ा बदलाव आएगा, जो किसी चमत्कार से कम नहीं होगा। दोस्तों, आमतौर पर माना जाता है कि घर के मुख्य द्वार से देवी देवता के आगमन से लेकर नकारात्मक ऊर्जा भी प्रवेश करती है। इसलिए मुख्य द्वार में ओम स्वस्तिक का चिन्ह बनाने से लेकर रंगोली बनाते हैं। इसके अलावा आप चाहे तो रोजाना पानी का छिड़काव भी कर सकते हैं। आइए जानते हैं इसके लाभ और कैसे करें पानी का छिड़काव। प्रिय मित्रों, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मेरा आप सभी से अनुरोध है कि अगर आप लोग भी चाहते हैं कि भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी का आशीर्वाद आप लोगों पर बना रहे तो इस वीडियो को एक लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब अवश्य करें और बेल नोटिफिकेशन अवश्य दबाएं ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। दोस्तों, घर के मुख्य दरवाजे को घर के अन्य दरवाजों से बड़ा रखना चाहिए। यह नकारात्मक ऊर्जा को कम करता है। साथ ही दरवाजा क्लॉकवाइज यानी घड़ी की दिशा में खुलता हो। यह घर की समृद्धि में शुभ होता है। साथ ही मुख्य द्वार को जमीन से ऊंचाई पर रखने से घर में अधिक से अधिक रोशनी का प्रवेश होता है, जिसे घर में अंधेरे को दूर करने और स्वास्थ्य के हिसाब से बेहतर माना जाता है। यह भी ध्यान रखें कि सीढ़ियों की संख्या विषम होनी चाहिए। जैसे अगर छोटी सीढ़ियां हैं तो तीन, पाँच, सात सीढ़ियां बनवानी चाहिए। वहीं अगर ज्यादा सीढ़ियां बनवानी है तो आप ग्यारह, पंद्रह, सत्रह, तेईस बनवा सकते हैं, लेकिन सीढ़ी हमेशा विषम संख्या में होनी चाहिए। सीढ़ियों की संख्या के साथ साथ उनकी दिशा भी बहुत महत्वपूर्ण होती है, इसका भी हमेशा ध्यान रखना चाहिए। दोस्तों, वीडियो को पूरा ध्यान से देखना, क्योंकि अब हम ऐसे गुप्त उपाय बताने जा रहे हैं जिन्हें विश्वास और पूरी आस्था के साथ करेंगे तभी फलित होता। यदि एक बार में नहीं समझ आए तो वीडियो दोबारा से देख लेना।
एक वास्तु के अनुसार प्रतिदिन घर की महिला को सुबह उठकर सबसे पहले घर में झाड़ू लगाकर मुख्य द्वार पर भी झाड़ू लगाना चाहिए। इसके बाद द्वार के दोनों ओर थोड़ा-थोड़ा शुद्ध जल छिड़कना चाहिए। इसके साथ ही घर के द्वार एवं खिड़कियां खोल देनी चाहिए। इससे घर में सकारात्मक ऊर्जा प्रवेश करती है और हर प्रकार की नकारात्मकता दूर होती है। जिस घर में हमेशा अंधेरा रहता है यानी बाहरी प्रकाश नहीं आता है, वहां विभिन्न प्रकार के वास्तु दोष उत्पन्न हो जाते हैं। दो, आपको प्रतिदिन सुबह जल्दी उठना चाहिए। इसके बाद स्वच्छ होकर यानी स्नान के बाद घर के मुख्य द्वार के समक्ष अगर तांबे के लोटे में स्वच्छ जल लेकर छिड़काव किया जाए तो इससे काफी लाभ होता है। इससे माता लक्ष्मी की कृपा बनी रहती है और घर के लोग भी स्वस्थ रहते हैं। तांबे को पवित्र माना जाता है और वैज्ञानिक रूप से भी इसका काफी महत्व है। डॉक्टर और वैद्य भी रात भर तांबे के बर्तन में पानी रखकर सुबह इसका पानी पीने की सलाह देते हैं। यह स्वास्थ्य के लिहाज से भी उत्तम माना जाता है। ऐसे में तांबे के लोटे से मुख्य द्वार पर पानी का छिड़काव करने से घर के बाहर मौजूद कीटाणु भी नष्ट हो जाते हैं। इससे घर के आसपास का वातावरण तो साफ होता ही है, वास्तु के इस उपाय से घर में धनधान्य की भी वृद्धि होती है। ऐसा करने से घर की नकारात्मकता दूर होती है और घर में खुशियां आती हैं। घर के सदस्य भी स्वस्थ रहते हैं। तीन, अगर आप चाहते हैं कि आपके यहाँ पैसे की कमी कभी ना हो तो अपने मुख्य द्वार पर दहलीज यानी चौखट जरूर बनवाएं। इसके बाद रोज सुबह पानी में हल्दी मिलाकर दहलीज को धोने से उन्नति होती है। दरवाजे के दोनों ओर थोड़ा-थोड़ा पानी भी गिराना चाहिए। इससे नकारात्मकता दूर होती है और आसपास का माहौल साफ होता है और घर में सकारात्मक का वास होता है। यदि आपके घर में दहलीज नहीं है तो भी हल्दी मिलाकर पानी का छिड़काव मुख्य द्वार के सामने करना चाहिए। चार, ज्योतिष शास्त्र के अनुसार रोजाना सुबह उठकर स्नान आदि से निवृत्त होने के बाद अगर घर के मुख्य द्वार पर हल्दी के पानी में एक रुपए का सिक्का डालकर छिड़काव करते हैं और फिर उस सिक्के को मंदिर में रख देते हैं तो जीवन में कभी भी पैसों की कमी नहीं होती है। ज्योतिष के अनुसार घर का मुख्य द्वार ग्रहों का केंद्र होता है, इसलिए मान्यता है कि हल्दी के पानी को मुख्य द्वार पर छिड़कने से घर का वास्तु और ग्रह दोष दूर होता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार घर की दहलीज राहु से जुड़ा होता है, इसलिए हल्दी का पानी के मुख्य द्वार पर छिड़काव से राहु का दुष्प्रभाव घर पर नहीं पड़ता और घर में खुशियां आती है, बढ़ोतरी होती है। वही मान्यता है कि अगर आप घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक बनाकर हर दिन हल्दी के पानी का छिड़काव करें तो मां लक्ष्मी और मां अन्नपूर्णा प्रसन्न होती हैं और घर में उनका वास हमेशा बना रहता है। पाँच, नमक के पानी का करें छिड़काव।
vastushastra के अनुसार घर के मुख्य द्वार पर नमक के पानी का हफ्ते में एक बार छिड़काव जरूर करना चाहिए। नमक में नकारात्मकता दूर करने की क्षमता होती है। वैज्ञानिक पहलू भी है, सप्ताह में एक बार नमक मिले पानी के छिड़काव करने से घर के सामने या आसपास पनप रहे परजीवी समाप्त हो जाते हैं। इसके अलावा रोग, दोष, शोक आदि सबको नमक के पानी के छिड़काव से दूर रखा जा सकता है। छह vastushastra के अनुसार स्वास्तिक चार भुजाओं से बनी हुई एक विशेष तरह की आकृति है। आमतौर पर किसी जगह की ऊर्जा को बढ़ाने, घटाने या संतुलित करने के लिए इसका प्रयोग करते हैं। इसका गलत प्रयोग आपको मुश्किल में डाल सकता है और सही प्रयोग आपको जीवन की तमाम समस्याओं से निकाल सकता है। लाल और नीले रंग का स्वास्तिक विशेष प्रभावशाली माना जाता है। घर के मुख्य द्वार के दोनों तरफ लाल स्वास्तिक लगाने से घर के वास्तु और दिशा दोष दूर होते हैं। मुख्य द्वार के ऊपर बीचों बीच नीला स्वास्तिक लगाने से घर के लोगों का स्वास्थ्य ठीक रहता है। सात इसके अलावा मुख्य दरवाजे के लिए एक और चमत्कारिक उपाय है घोड़े की नाल, जिसका सीधा संबंध शनिदेव से है। इसका प्रयोग आमतौर से शनि संबंधी घर की समस्याओं में करते हैं। इस घोड़े की नाल का प्रयोग करना उत्तम होता है, जो घोड़े के पैर में पहले से ही लगी हो। एकदम नई और बिना इस्तेमाल की हुई नाल कोई प्रभाव उत्पन्न नहीं करती। शुक्रवार को नाल लाएं और उसे सरसों के तेल में रात भर डुबो दे। फिर शनिवार को नाल निकालकर घर के मुख्य द्वार पर लगा दें। ऐसा करने से घर के सभी लोगों का शनि ठीक रहेगा और घर का संकट और क्लेश दूर होगा। आठ अब हम आपके घर के मुख्य द्वार से संबंधित एक ऐसा उपाय बताने जा रहे हैं जिसे यदि अपने नियमानुसार कर लिया तो यकीन मानिए पैसे गिनते गिनते थक जाओगे। पानी से संबंधित यह एक बहुत ही कारगर और चमत्कारिक उपाय है। कलश का vastushastra के अनुसार कलश का संबंध संपन्नता और ऐश्वर्या से होता है, जो कि जीवन में सभी प्रकार के भोग और विलासता को प्रदान करने वाला होता है। यह शुक्र और चंद्र का प्रतीक है। कलश की स्थापना मुख्य रूप से दो जगहों पर की जा सकती है, मुख्य द्वार पर और पूजा स्थान पर। मुख्य द्वार पर रखने वाले कलश का मुख चौड़ा और खुला होना चाहिए। इसमें पर्याप्त पानी भरकर रखना चाहिए। हो सके तो फूलों की कुछ पंखुड़ियां, अशोक की पत्तियां और ताजा पुष्प इसमें डालकर रखना चाहिए। मुख्य द्वार पर जल से भरा कलश रखने से घर में संपन्नता आती है। किसी भी प्रकार की नकारात्मक ऊर्जा घर में प्रवेश नहीं करती है।
नौ इन उपायों के साथ साथ घर के प्रवेश द्वार पर लक्ष्मी जी के चरण बनाएं या बने बनाए चरण भी लगा सकते हैं, लेकिन लक्ष्मी माँ के ऐसे चरण जो अंदर की तरफ जा रहे हो वहीं लगाने चाहिए। वास्तु विज्ञान के अनुसार इससे घर में समृद्धि आती है। मुख्य द्वार के नीचे बाहर की ओर देवी लक्ष्मी के लाल और पीले रंग के पैरों के चिन्ह बनाने से भी सभी देवी देवताओं की शुभ दृष्टि हमारे घर पर सदैव बनी रहेगी। ज्योतिष के अनुसार शुभ ग्रह का बुरा प्रभाव भी कम होता है। इसके अलावा हमारे घर पर किसी की बुरी नजर नहीं लगती है। आम या अशोक के पत्तों की एक माला बनाएं। इसे घर के प्रवेश द्वार पर लगाएं। वास्तुशास्त्र के अनुसार इससे नकारात्मकता दूर होकर समृद्धि आती है। जब यह पत्तियां सूख जाए तो माला बदल देनी चाहिए। घर के मुख्य द्वार पर स्वास्तिक बनाना भी शुभ फलदायी माना गया है। इस प्रकार घर के मुख्य द्वार से संबंधित कुछ आसान लेकिन काफी असरदार उपाय करने से आपके जीवन में खुशी आ सकती है और रुपए पैसों संबंधित परेशानियां शीघ्र ही दूर हो सकती है। दोस्तों, आज की हमारी वीडियो आपको कैसी लगी हमें कमेंट करके बताएं। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट बॉक्स में जय मां लक्ष्मी जरूर लिखें। भगवान आप सब पर कृपा बनाए रखें। जय श्री कृष्णा दोस्तों।